हेलो एंड welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे KCA T twenty pink challenge, जो कि मैच होने वाला है टीम सफायर और टीम एमएलएन के बीच में। ग्राउंड रहेगा Sanatana Dharma college ground Alappuzha. Match दोपहर एक बजे से स्टार्ट होगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो बॉलिंग पिच रहने वाली स्पिनर को हेल्प मिल सकती है। बैट्समैन के लिए थोड़ी सी डिफिकल्टी होने वाली है। एवरेज स्कोर 110 से 130 के बीच में हो सकता है। चेजिंग की बात करें तो अभी तक चार मैच खेले इस ग्राउंड में, जहां पर दो मैच चेजिंग करने वाली टीम ने जीती है तो दो मैच पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती है। तो आइए चलते हैं दोनों टीम के प्लेयर्स के एनालिसिस कर लेते हैं एक बार। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया तो आपको telegram channel ज्वाइन करना बनता है। telegram channel ज्वाइन करने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक अटैच कर लिया। अगर लिंक वर्क नहीं करती है तो आप सिंपली टेलीग्राम में जाके FANTASY DECENT CHALLENGER search कर सकते हो, या फिर आप F D C twenty seven search कर सकते हो। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर के एनालिसिस कर लेते हैं। टीम रूबी की बात करें तो एक मैच खेल के आई है जो कि हार के आई है। सदानंदन की बात करें तो पांच मैच में 71 रन किए, साथ में तीन विकेट भी हासिल किए। लास्ट मैच में बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए पैंसठ रन की पारी खेली थी सिर्फ 50 गेंदों में, साथ में दो ओवर की गेंदबाजी भी की थी जहां पर उनको एक विकेट हासिल हुआ था। अभिना एम की बात करें तो आठ मैच में छियालीस रन किए, विकेट एक भी हासिल नहीं किए। लास्ट मैच में सत्रह गेंदें खेली थी जिसमें सिर्फ सात रन किए थे। एस संतोष की बात करें तो बाईस गेंदों में सत्रह रन बनाए थे। जे जोसेफ की बात करें तो अभी तक नौ मैच खेले थे जिसमें पैंतीस रन बनाए थे, साथ में सात विकेट भी हासिल किए थे। लास्ट मैच में तीन गेंदों का सामना करते हुए तीन रन बनाए थे और चार ओवर की गेंदबाजी की थी लेकिन एक भी विकेट हासिल नहीं हुई थी। एस सलीलन की बात करें तो दस मैचों में बासठ रन बनाए हैं। लास्ट मैच में उन्होंने तेईस गेंदें खेली थी जिसमें चौबीस रन बनाए थे, एक ओवर की गेंदबाजी की थी लेकिन एक भी विकेट हासिल नहीं हुआ था। एन नौशाद की बात करें तो नौ मैच खेली, बाईस रन बनाए और साथ में बारह विकेट भी हासिल किए हैं। लास्ट मैच में तीन ओवर की गेंदबाजी की थी और साथ में एक विकेट भी हासिल किया था। अलीना एमपी की बात करें तो आठ मैच खेली थी, चौवालीस रन बनाए थे, चार विकेट हासिल किए थे। लास्ट मैच में उन्होंने तीन ओवर की गेंदबाजी की थी और एक भी विकेट हासिल नहीं हुआ था। अंजना एनआर की बात करें तो तीन मैच खेली जिसमें नौ रन बनाए और आठ विकेट भी हासिल किए हैं। अलीना एंजॉय की बात करें तो लास्ट मैच में सिर्फ चार गेंदें ही डाली थी और जिसमें कोई भी विकेट हासिल नहीं हुआ था। चैतन्य जे की बात करें तो अभी तक चार मैच में सत्ताईस रन का उनका रिकॉर्ड था। लास्ट मैच में सात गेंदें खेलने को मिली थी लेकिन सिर्फ दो रन ही बना पाई थी। ऐश्वर्या ए के की बात करें तो एक ओवर की गेंदबाजी की थी जहां पर एक भी विकेट हासिल नहीं हुआ था। टीम अमरल की बात करें तो एक मैच के लिए जिसमें वो जीत हासिल करके आई है। जेस दीप्ति की बात करें तो नौ मैच में एक सौ नवासी रन बनाए हुए हैं। मारिया बेनी की बात करें तो उन्नीस गेंदें खेली थी जिसमें सिर्फ तीन रन ही बनाए थे। संतोष अनस्वरा की बात करें तो अभी तक एक मैच खेली थी जिसमें पांच रन बनाए थे। लास्ट मैच में चार ओवर की गेंदबाजी करते हुए दो विकेट हासिल की थी। बेबी आर्या की बात करें तो लास्ट मैच में तीन गेंदें खेली थी जिसमें एक भी रन नहीं बनाया था। मनी मिन्नू की बात करें तो हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, मैंने पहले भी बोला था और अभी भी बोल रहा हूँ कि काफ़ी महत्वपूर्ण प्लेयर है हमारे लिए।
जिनका रिकॉर्ड पहले नौ मैच में एक सौ तिहत्तर रन था, साथ में दस विकेट भी हासिल किए हुए थे। लास्ट मैच में भी धमाकेदार प्रदर्शन करते हुए छत्तीस गेंदों में पचास रन की पारी खेली थी, दो ओवर की गेंदबाजी भी की थी, लेकिन विकेट एक भी हासिल नहीं हुआ था। सुरेंद्रन अलीना की बात करें तो नौ मैच में 140 रन बनाए थे, साथ में छह विकेट भी हासिल किए हुए हैं। लास्ट मैच में उन्नीस गेंदों का सामना करते हुए सत्रह रन बनाए थे, साथ में दो दो ओवर की, साथ में दो ओवर की गेंदबाजी भी की थी, लेकिन विकेट एक भी हासिल नहीं हुआ था। बी सपर्णिका की बात करें तो छह गेंदें खेलने को मिली थी, जिसमें एक रन ही बनाया था। मोहनन दर्शना की बात करें तो अभी तक उन्होंने आठ मैचें खेली थी, जिसमें तिरपन रन बनाए थे, साथ में पांच विकेट भी हासिल किए थे। लास्ट मैच में भी अच्छा खासा प्रदर्शन किया था, चौबीस गेंदें खेली थी, जिसमें उन्नीस रन बनाए थे, साथ में दो ओवर की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट भी हासिल की थी, तो ये भी हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाली है। सुरेश अलका की बात करें तो अभी तक उन्होंने सात मैच खेली थी, जिसमें तेईस रन ही बनाए थे, साथ में एक विकेट भी हासिल किया था। लास्ट मैच में भी तीन ओवर की गेंदबाजी की थी, लेकिन विकेट एक भी हासिल नहीं हुआ था। विजय जोशीदा की बात करें तो अभी तक सात मैचें खेली थी, जिसमें रन एक भी नहीं बनाया था, लेकिन चार विकेट हासिल किए थे। लास्ट मैच में चौदह गेंदें खेलने को मिली थी, जिसमें रन उन्होंने सात बनाए थे, तीन ओवर की गेंदबाजी करते हुए एक भी विकेट हासिल नहीं हुआ था। वी सुरेंद्रन की बात करें तो चार ओवर की गेंदबाजी की थी, साथ में दो विकेट भी हासिल किया था। तो इस मैच में हमारे लिए टॉप पिक होने वाली है एम मनी, जिनको हमें बिल्कुल नहीं छोड़ना है, एस अलीना, एम दर्शना, सुदर्श सदानंदन और जे जोसेफ। ये जो पांच प्लेयर्स है उसको हमें बिल्कुल नहीं छोड़ना है। इवन इनको कैप्टनशिप, वाइस कैप्टनशिप, ये पांच प्लेयर में से हम किसी को देंगे। तो चलिए अभी चलते हैं ड्रीम इलेवन में और हमारी जो टीम है इसके ऊपर एक बार नज़र डाल लेते हैं। तो यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन में से मैं एम अबीना के साथ जाऊंगा, क्योंकि वैष्णा का बैटिंग ऑर्डर बहुत ही नीचे है, इसीलिए बैटिंग सेक्शन की बात करें तो हमारे लिए यहाँ पर एस असीलन है, बी सौपर्णिका है और एस सिन्हा है। बी सौपर्णिका या फिर जे चैतन्य दोनों में से एक एक भी किसी को ले सकते हो, क्योंकि सौपर्णिका अपनी टीम में वन डाउन आती है, जहाँ पर चैतन्य अपनी टीम में चौथे नंबर पर बैटिंग करने के लिए आते हैं। तो आप दोनों में से किसी एक को पिकअप कर सकते हो। तो मैं यहाँ से सौपर्णिका के साथ जाऊँगा, क्योंकि वो one down one down batting करती है। ऑलराउंडर सेक्शन में ये चारों हमारे लिए, ऑलराउंडर सेक्शन में ये चारों हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और इसमें से किसी को भी हम छोड़ के नहीं जा, इसमें से हम किसी को भी छोड़ के नहीं जा सकते। ये सदानंदन, एम मीनू, एम दर्शना और एस अलीना, ये चारों में से किसी को भी हम छोड़ के नहीं जा सकते। तो इन चारों को हमें लेना ही लेना है। इवन कैप्टनशिप, वाइस कैप्टनशिप भी हम ये चारों में से किसी को ही देंगे। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो हमारे लिए एस विनया है, एन नौशाद है, एस अनसवरा है। आप यहाँ पर एस असनवरा की जगह पर एम अलीना को ले सकते हो, या फिर आप जोशिता को भी ले सकते हो, या फिर आप अलका को भी ले सकते हो। नीचे अलका भी एक अच्छी खासी बॉलिंग कर सकती है, तो ये आप देख सकते हो। अभी हम सेफ टीम के साथ जाएंगे, स्मॉल लीग के लिए अगर जाएंगे तो हम एस असनवरा के साथ जाएंगे।
कैप्टनशिप, वाइस कैप्टनशिप की बात करें तो आप देख सकते हो कि आप ये चारों में से किसी को देख सकते हो। इवन हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण ए सदानंदन और हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण ए सदानंदन और एम मीनू है, तो आप ये दोनों में से किसी को भी कैप्टन या वाइस कैप्टन बना सकते हो। तो चलिए आप देख सकते हो तो कुछ इस तरह से हमारी टीम रहने वाली है, लेकिन याद रहे ये सिर्फ डेमो टीम है, इसमें बहुत सारे चेंजेस हो सकते हैं। तो फाइनल टीम के लिए आपको telegram channel ज्वाइन करना है। telegram channel ज्वाइन करने के लिए मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में अटैच कर ली है। अगर लिंक वर्क नहीं करती है तो आप सीधा जाइए टेलीग्राम में और सर्च कीजिए FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो एफ डी सी ट्वेंटी सेवन। ये सर्च करते ही आपको हमारी चैनल मिल जाएगी FANTASY DECENT CHALLENGER, तो आपको ज्वाइन कर लेना है। तो यार वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक शेयर जरूर कर दें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बिल्कुल रखें, क्योंकि आगे और भी अच्छे खासे मैचेस के वीडियोस आने वाले हैं। आपको small league even grand league की टिप्स भी मिलती रहेगी, साथ में आपको Free Team provide होती रहेगी। तो आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बनता है, इवन यूट्यूब चैनल भी आपको सब्सक्राइब करना बनता है। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।